हैलो डियर सुदेंट भब भब स्वागत अपनी उडूप चनल ओमर भी सर्जीव सर में और आज हम लोग बिजनिस कॉम्मिकेशन को स्टार्ट करते हैं और बिजनिस कॉम्मिकेशन को हम लोग इस तरह से पढ़ेंगे कि एक भी टॉपिक ऐसा नहीं होगा पेपर में जो आपक संदेश बाहन दो कई बार पेपर में संदेश बाहन लिखकर के जब आ गया तो बच्चे समझ बैटे कि पता नहीं है कोई और टॉपिक होगा लेकिन जो समझदार बच्चे थे उन्होंने अंग्रेजी में जब देखा तो सिर्फ एक ही सब्द था इसका और वो था कॉम्मि का मतलब ही होता है जिसको हिंदी में हम लोग संप्रेशन भी कह सकते हैं संचार भी कह सकते हैं और संदेश बाहन भी कह सकते हैं ये कई नामों से प्रसंद आता है तो इसके लिए आज के बाद मैं सुरू बेही मैं बता देता हूं जिससे किसी भी नाम से आए आप तुरंत इंग्लिस में देख लो कि ये कॉम्मनी केसं तो नहीं है, बस समझ लोग कि उसी के बारे में फिर लिखते चलना है, तो अब पहला टॉपिक निकल करके आता है, पहला चैप्टर है, तो यहां से एक लोग कोशन तो बनेगा ही बनेगा, 100% बनेगा, और जो लोग पेट क्लास म उजड़े, उनको PDF नोट समने दे दिये है, नए बच्चे कर जोड़ना चाहते हो, 9719811101, यह ओफिस का नंबर है, जहां से आप हम से जुड़ सकते हो, सबसे पहला जो टॉपिक है, वो है ब्याबसाइक, संचार का अर्थ, क्या होता है यह ब्याबसाइक संचार का अर्थ, जब भी इसका अर्थ लिखने के लिए आए, तो इसका अर्थ लिखने का एक तरीका होता है, और वो तरीका क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ, double inverted comma में बेटा लिखना शुरू करना, और तीन लाइने, धाई लाइन जितने में आए, एक statement वो जरू लिखना, और क्या लि किया जाता है, अथ्वा विचारों का आदान प्रदान किया जाता है, अथ्वा सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है, उसी के लिए हम क्या कहते हैं, ब्याबसाइक संचार कहते हैं, फिर एक बनाना डाइग्राम, क्या बनाना, ब्याबसाइक संचार, ठीक, दो आप्टर है ब्याबसाइक संचार वो यही दो चीजे तो है इसमें कि ब्याबसाइक संचार क्या है सबसे पहले हम बात करते हैं ब्याबसाइक के क्या होता है ब्याबसाइक का सीधा सीधा मतलब बिजनिस से लोग लगाते हैं ब्यापार से लगाते हैं पेसे से लगाते हैं अर वो किरिया के लाप आपका क्या कहलाएगा ब्याबसाइक किरिया कहलाएगी और ब्याबसाइक किरियाएं हमेशा जो होती है वो आर्थिक किरियाएं होती है आर्थिक किरियाएं का मतलब होता है आर्थिक किरियाएं आर्थिक किरियाएं का सीधा सा मतलब होता है धन कमाने वाल जिश कहीं ने कहीं अच्छे से बारता लाप करके, बिचार बिमर्ज करके, सूचनाओं का आदान प्रदान करके और क्या होता है धन कमाना होता है अब ये जो हम बार बार कह रहे हैं कि सूचनाओं का आदान प्रदान बारता लाप वही चीज हमारी क्या कहलाती है संचार कहला अब अगर हम यह paid class में ही पूरा चलाएं तो यह हमारा ब्याबसाइक संचार कहलाएगा अगर हम यह public में चलाएं तो यह ब्याबसाइक संचार इसलिए नहीं कहेगा क्योंकि इस क्लास को सब लोग देखेंगे अब जो pdf notes होते हैं वो कैसे होते हैं वो ब्याबसाइक communication के base पे ही आते हैं क्यों आते हैं क्योंकि वो free नहीं है तो यहाँ पर आपको महत्थ पून रूप से हमको यह समझाना है कि paper में लिखोगी कैसे लिखना जब किसी ब्याबसाइक दो या दो से अधिक वह कितने भी हो सक माताओं से बिचारों अत्वा सूचनाओं का आदान प्रदान होता है तो इसे हम ब्याबसाइक संचार कहते हैं ब्याबसाइक संचार सीधी सीधी बात एक सपष्ट करता है कि इसमें ब्याबारिक क्रियाओं के लिए यानि क्रै विक्रै को पूरा करने हैं तू तमाम सूचन सूचनाओं का आदान-प्रदान होता है गिरहा को से वरता होता है तो यही चीज हमारी एक प्रिकार की क्या बनती है जाकर क्यों क्यों kho सूचनाओं को सीदे काता है कि सूचनाओं को लेने और देने से Remote से तो सूचनाओं ब्यापसाइक संचार कहते हैं अब इसमें आप एक हेडिंग जरूर याद करके जाना क्यूंकि ये पेपर में मिलता जरूर है और जैसे हमारी बोडी में ये भी लिख देना इसके अर्थ में जैसे हमारी बॉडी में बर्क करने के लिए बिलड है वो सबसे महत्पूर्ण भू बैपारी के हां आता है और वो माल पर्चेज deserved नहीं करता है काफी देर तक उलेटपलटलट उलेटपलट करता है लिकिन फिर भी बअले बियापारी का जो ब्यावेर हार है उसके परती अच्छा रहता है अब बिना माल खरीदे ही दुकान से बाहर चला जाता दूसरी दुकान पर पहुंचता अब बहां पर देखता है तो Isके लिए बहां पर पसंद आ जाता लेकर चला जाता है ओके अब पहले वाले व्रिया-पारी को तो उने किसी मिलने बाले से जब भी उससे कोई पूछेंगे तो कहेगा आ रहे उनके यहां चले जाना हम तो बहुत देर तक उन्हें परिशान किया या उसके मन में यह बात रहेगी लेकिन फिर भी वो नाराज नहीं हुए इसका मतलब उसका ब्याभार बहुत अच्छा है और आ यह लिए आपको कुछ एक ऐसा चोटा सा डाइग्राम बना करके और चलिए इसे भी आप दिखा देते हैं आप लिखना यहां पर संचार ठीक संचार लो या संप्रेशन लिख लो इस तरह से और संचार या संप्रेशन तो लिख लिया आपने अब इस तरह से सबसे पहले होता है एक ब्यक्ति प्रेशक प्रेशक कुछ ना कुछ भेजता है यानि भेजने बाले को हम क्या कहते हैं प्रेशक कहते हैं जो भेजता है बै होता है उसका क्या शंदेश ओके अब ये हो गया शंदेश प्रिसक ने भेजा क्या शंदेश अब ये किसी ना किसी चैनल से भेजा होगा चैनल को हम क्या कहते हैं माध्यम भी कहते हैं ओके चैनल या माध्यम माध्यम से हमने इसके लिए भेजा अब ये किसी ना किसी व्यक्ति के पास में पहुचा होगा जिसको हम कहते हैं प्राप्त करता ठीक है और प्राप्त करता एक जो भी जवाब देगा वो कहलाएगी प्रती पुष्टी और प्रती पुष्टी हमेशा किसे दी जाती है प्रेशक को दी जाती है तो जहां से शुरुवात हुआ वहीं पर लोट करके जवाब आना ये पूरी एक प्रिक और नबीन सुचनाए देना गिराकों से बैचित करना यह सब व्यापसाइक संचार पहुचा रहे हैं यूडूब आप कौन हो इसके प्राप्त करता हो उदर से जो भी आप कमेंट करते है वो आपकी क्या कहलाती है प्रति पुष्टी कहलाती है आप comments करते हो हमको like करते हो हमारा channel subscribe करते हो तो ये हमारी क्या होगी प्रति पुष्टी होगी feedback होगी तो feedback क्या होता है हम आप से जो कुछ भी कहें जो कुछ भी पूछें उसके बदले में आपके दुआरा जो दिया गया जवाब होता है वही चीज हमारी क्या कहलाती है प्रति पुष्टी कहलाती है बहुत important है very very important जैसे आपकी teacher ने आपको कुछ पढ़ाया कुछ समझाया और समझाने के बाद में उसने आपके पास तक सारा ग्यान भेज़ दिया अब उस ग्यान मे से आप से अगर कुछ पूछता है तो जो आप बापस देते हो बस वही आपका क्या कहलाता है feedback कहलाता है तो feedback का सीधा सा मतलब जो होता है वो किसमे होता है प्रेशक के लिए होता है किसके द्वारा प्राप्त करता के द्वारा सूचना प्राप्त करता के द्वारा तो इस त बाद में फिर अब अगला टॉपिक स्टार्ट कर देते हैं बूप टॉपिक जो इसकी बिस्यस्ताएं हैं बहुत ज्यादा पूछी जाती हैं ओके और यह जो क्लास है उत्तर प्रदेश की सभी उनिवर्सिटियों में जो लोग इस्टडी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज् सभी जो चाहें कोई वी यूनिवर्सिटी ओ मासा कुमरी यूनिवर्सिटी ओं CCSU मेरत हो MJPRIO कासी विद्याग भीठो सिदार्थ यूनिवर्सिटी ओ जो कपिल बस्तु में हैं और राजा महंद्र प्रताप सिंग यूनिवर्सिटी है डी डी यू है और माहराजा सोहल यूनिवर्सिटी आजमगर में है, पूरवान चल है, रजु वहिया है, बुन्देल खर्ण यूनिवर्सिटी है, यह सब यूनिवर्सिटियों का जो सलेवस है, वो सेम है, वो हमारे यहां बहुत अच्छे तरीके से होता है, बाकि यूपी की कोई और यूनिवर्सिटी जाती है, ठीक है, तो चलिए, अब अगला हम टॉपिक स्टार्ड करते हैं, बैह है ब्याबसाईक संचार की चाए विसेशताएं लिखने को आ जाएं, चाए उद्धिस लिखने के लिए आ जाएं, तो आप यह इस तरह से लिखोगे, ब्याबसाइक, संचार या संप्रेशन की विशेश्था हैं ठीक, यहाँ पर आजाओ ठीक है? यहाँ है ब्याबसाइक, संचार अथ वा संप्रेशन की विशेश्था है अब यहाँ पर हम आपके लिए समझाते हैं पहली विशेश्था या पहला ब्याबसाइक, संचार या संप्रेशन की विशेश्था है या उद्देश भी लिखने के लिए आजाएं तब भी यही कारिये कर जाएंगे ठीक है? उद्देश यही होते हैं संचार संप्रेशन को ब्रेक इडम कर लो ठीक है? या तो ब्याबसाइक संप्रेशन की नाम से पेपर आएगा या ब्याबसाइक संचार की नाम से आएगा इसकी विशेश्था है या उद्देश समय से कुछ भी पूछा जा सकता है तो मैं आपको इतनी हेडिंग देता हूँ, इतनी हेडिंग कहीं नहीं मिलेंगी देखो, पहला जो उद्देश होता या विशेश्था होती है नमबर एक सूचनाओं का आदान पिरदान पहली जो सूचना होती है वो यही होती है कि सूचनाओं का आदान पिरदान यानि सूचना है लेना और देना ठीक दूसरा मानविये संबंद बनाना मानविये संबंद बनाने का मतलब है कि जब भी आप किसी भी ब्यापारी की यहां पर जाते हो अगर उसका कॉम्निकेशन इसकिल ठीक है अगर उसका बाचीत करने का तरीका ठीक है तो तुमारे उससे क् एक प्रेम मैत्री वाले संबंद या एक अपनी चुनी हुई दुकान आपको ऐसा लगता है अपनी दुकान पर ही चल रहे हैं तो यह सब चीजे अच्छे व्यवहार अच्छी बोलशाल से आपके अंदर आती हैं तो इस तरह से मानविय संबंद भी कॉम्निकेशन के द्वारा बनते हैं नमबर तीन है भ्रम की इस्थती दूर करना यह भ्रम की इस्थती दूर करने का मतलब क्या है यहाँ पर भ्रम की इस्थती दूर करने का मतलब सीधा सीधा यह है कि कहीं पर भ्रम है कहीं पर कुछ ऐसा है एक दम किलियर नहीं है तो उसको क चौथे नंबर पे है नवीन सूचनाओं की जानकारी देना नवीन सूचनाओं की जानकारी देने का मतलब यहां पर है कि जब भी ब्यापारी के पास में कोई नया प्रोडक्ट आता है कोई नई बात आती है कोई नया कुछ भी होता है तो वो जब अन लोगों को देता है तो वही चीज, हमारी नवीन सूचनाओं की क्या है, जानकारी, कहलाता है, यानि ब्यापसाइक समचार के माद्यम से ही जो नवीन जानकारियां है, यह अन लोगों के लिए दी जाती है, ठीक है, और अगला पंचमा नंबर है, ब्यापार का विस्तार, देखो, बिजिनिस का, जब बड़े उसमें जाना होता है, छित्र में जाना होता है, तब भी भी अपसाइक संचार की जरूरत पढ़ती है, बिजनिस कॉम्मिनिकेशन के द्वारा ही इन सब चीजों को कहीं न कहीं पर बिस्तार पूर्वक आगे बढ़ाया जाता है, अगला है अन लोगों तक पहुंच, इसका सीधा सा मतलब ये है कि बिजनिस में बहुत सारे लोग होते हैं, फिर भी जो ब्यापारी होता है उसको नए-ने लोगों की जरूरत होती है, तो इस तरह से इस काम में बिजनिस कॉम्मिनी के समझ लोगी सीधे बारता लाप, बारता लाप करने से ही अन लोगों के पास पहुँच बन पाती है. तो अगला जो यह हमारा टॉपिक है, अन लोगों तक पहुँच यह देन होती है, किसकी ब्यापसाइक संचार की ही देन होती है, किसी और की देन नहीं होती है. अगला है सातमा, परिवर्थनों को लागू करना. परिवर्तनों को लागू करने का मतलब सीधा सीधा सा यह है कि कोई भी अगर बिजिनेस में चेंजेस हैं कोई भी बात चेंज हो रही है तो उसके लिए भी लागू किया जा सकता है उसके लिए कहीं न कहीं पर बनाया जा सकता है तो परिवर्तनों को भी लागू किया जाता है वो भी किसके माद्यम से ब्यापसाइक संजार के माद्यम से जैसे तुमारे लिए कुछ भी आइटम तुमने मंगाया हो और उस में अगर 10% छूट चल रही हो अचानक अगर 15% छूट आ जाए तो यह जो ब्यापारी है यह आपको फोन करके आपको सूचना दे करके जानकारी दे सकता है तो आप उसका माल भी परचेज कर सकते हैं उसी को कहते हैं परिवर्तनों को लागू करना अगला जो इसका है करमचारियों को प्रेरित करना यह बहुत महत्तपूल होता है क्योंकि करमचारियों पर पूरा बिजनिस टिका हुआ होता है करमचारियों को प्रेरित क करना देखिए अच्छी बात करके अच्छे से सला दे करके इनको मोटिवेट करके ही आगे इन्हें प्रिरित किया जा सकता है तो करमचारियों को भी प्रिरित करना ये कारिये होता है या उद्देश होता है या बिसिस्ता होती वो भी किसकी ब्यापसायक संचार की तो करमचार लेने का मतलब है कि जो भी करना है वो एकदम क्विक डिसीजन के साथ में करना है ठीक है और तुरंत करना है तो सीग लेने में भी यह बहुत जरूरी होता है कि कॉम्निकेशन के बिना हम यह सब कारिये नहीं कर सकते हैं अगला दसमें नंबर पर भविष्य की योजनाय बनाने में सही होगी भविष्य की योजनाय बनाने में सही होगी अगर हम कोई फ्यूजर में प्लानिंग करते हैं कुछ नया लाना चाहते हैं कुछ नया कोई नया सौप ओपन करना चाहते हैं तो उसमें भी जो बिजिनिस कॉम्निकेशन होता है उसका सही होग मिलता है अब किताब में तो अगर आप इसकी विसेश्था या उद्देश देखेंगे तो मुश्किल से आठ साथ नो दस ही होंगे लेकिन यहां पर हम इतनी हेडिंग आपको बता देंगे कि साथ किसी चैनल पर तो नहीं ही मिलेंगी और इसके साथ साथ में जब आप लिखकर के सहयोगी होता है यह भी हम आपको समझाते हैं देखो बिग्यापन का मतलब होता है कि अपने ब्यापार का पिरचार परसार करना और यहां पर भी बहुत सारे ब्यापार यह ऐसे होते हैं जब भी कोई नया गिरहक आया तो अपने मुझ से बताते हैं कि आरे भाई हमारे यहा बारें काम यम्म इनुम्म को सविधा का मतलब सीधा सीधा यह हैzięki जब कौमनीर ऑंते हैं सूचनाओं का जब आदन परदान होता है ऑसे गिरहक भी फाल्तु भगदार जो होती है आना जाना होता है वो भी रुक जाता है कहने का मतलब है कि सारी सूचना घर बेटे ही मिलती रहती हैं तो आने जाने के जो जंजट है समय की बरबादी है रुपए धन का अपवे है वो भी रुक जाता है तो गिराकों के लिए भी क्या होता है सुविधाएं रहती हैं अगला ह तेरवे नंबर पे मजबूत प्रवंद व्यवस्था देखो जब कॉम्मुनिकेशन लगातार होता है अच्छे से होता है तो जो प्रवंद व्यवस्था है वह भी बढ़िया बनी रहती है तो यहां पर आपको यह समझना होगा कि जो मनेजमेंट सिश्टम होता है प्रवंद व्यवस्था होती है वह भी क्या है अच्छी वनी रहती है ठीक है तो मजबूद प्रवंद का निर्माड होता है अगला है चोदमी नंबर पे नभीन योजनाओं को लागू करना नभीन योजनाओं को लागू करने का मतलब है कि हम कोई नया प्लान लेकर के आ रहे हैं नई के फिल्ड में लोग होंगे उनके लिए नई जानकारियां नई बातें मिल जाएंगी तो नभीनी योजनाओं को भी जब लागू करना होता है तो यह भी यहां पर बिज्यूस कॉम्णिकेशन का ही सहारा लिया जाता है अगला पंद्रमे नंबर पे हैं विक्री बढ़ाने में सही होगी इसका सीधा सा एक मतलब है बिक्री बढ़ाने में सही होगी का मतलब है कि जब तक ब्यापारी अपने गिरहकों से सही से बात नहीं करेगा उनको कही न कहीं डील नहीं करेगा उनको संतुष नहीं करेगा तब तक जो गिरहक हैं वो ज़्यादा मात्रा में माल नही तो यह भी इसकी एक विसेश्था है और उद्देश है कि उत्पादल की विरत्दी बढ़ाने में यह क्या है शहयक है अगला शोल में नंबर पे शंप्रेश्यान कि दूइमारगी होना संप्रेश्यान दूइमारगी होने का मतलब यहाँ पर आया कि यह टूबे कॉम्णिकेशन है क्यों है टूबे तूबे हम कितना भी आपके लिए कॉम्णिकेशन करते रहें लेकिन जब तक वो उसी अर्थ में आपके पास नहीं पहुँच जाएगा तब तक वो पूरा नहीं होगा तो यह माना जाता है कि कॉम्णिकेशन है वो क्या है दो मारगी प्रकरिया है दो मारगी का मतलब है टूबे है सत्रमे नंबर पे संप्रेश्यान एक सतत करिया है संप्रेशनल एक सदत करिया है का मतलब सीधा सीधा यह है कि जो कॉम्णिकेशन है वो कंटीनियू होता है उसमें कोई रोक टोक नहीं होती है तो इससे क्या होता है कि प्रॉपर महत्रा में जो सूचना है वो लगातार जाती रहती है और आती रहती है इससे कोई भी गिरहक होत बूरी नहीं हो पायता है जो किसी और के पहुंच पाए किसी और का कर्ष्टमर बन पाए इसलिए जो कॉम्निकेशन की एक विस्ष्टा होती वो यह होती कि यह लगातार प्रिक्रिया चलती रहती है ठीक है जैसे आपने दिखा होगा कि कहीं पर अगर कोई बैंक का मैसेज है या किसी मॉल बगैरा सौपिंग मॉल में आप जाते हो तो बहां एक वार आपका नंबर ले लिया तो बहां के जितने वी ओफर हैं लगातार आपसे पास में आते रहते हैं चाहें माल आप पर्षेज करिए या ना करिए ओके और अठार्मी नंबर पे भूमिक का मतला होता है सभी जगे पर लागू होना जो कौमनी केसन है वो हर जगे पर लागू होता है बच्चा पैदा होता है तब भी रोने की आबाज निकाल करके वो कौमनी केसन ही करता है जब वो धीर धीरे बड़ा होता है तरह तरह की बाते बोलता है फिर वो पढ़त तो यह सब चीजे क्या हैं हर जगे पर लागू